मेरे सबी किसान भाईयों को नमस्कार मेरा नाम है नितेज जैन और आप सब का स्वागत करता हूँ मैं आज के इस ओफिशल यूट्यूब चैनल पे दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको जानकारी देंगे बायर कंपनी की लेसेंटा दवाई के बारे में जी हाँ दोस्तों लेसेंटा दवाई के बारे में इस वीडियो के माध्यम से आपको इस दवाई की तमाम तरह की उप्योगिता बताएंगे इसके टेकनिकल नाम के बारे में जानकारी देंगे और साथ ही साथ में दोस्तों इसकी डोस के बारे में भी बताएंगे कि कितनी मात्रा में आपको लेसिंटा दवाई लेनी है और कितने ml पानी में या कितने लीटर पानी में इसको घोल बनाना है कितने एकड़ खेत में आपको इसको करना है कौन-कौन सी फसल में आप इसको कर सकते हैं अन्य कोई दवाई मिला सकते हैं या नहीं मिला सकते हैं कौन से समय पे करनी हैं कौन से सीजन में करनी हैं कौन सी फसल में करनी हैं ये तमाम महत्वपून जानकारियां देंगे दोस्तों आपको इस वीडियो के माध्यम से वीडियो के अंत में जैसा कि हम हर वीडियो के अंत मे बताते हैं दवाई करते समय हमें किन-किन बातों की विशेश सावधानिया रखनी चाहिए उन सब के बारे में भी जानकारी देंगे तो दोस्तों बने रही हैं हमारे साथ में और अभी तक भी वीडियो को लाइक नहीं किया हो तो सबसे पहले वीडियो को लाइक कर लीजे सती के अनुसार आप धान में भी इसका इस्तमाल कर सकते हैं यानि कि गड़ा में भी कर सकते हैं लेकिन विशेश रूप से व्यापक रूप से आप गन्ना और मुंगफली में ही इसका इस्तमाल कर सकते हैं और दोस्तों इसके टेक्निकल नाम के बारे में आपको बता दू कि इ दोस भी बहुत खास हो जाती है गन्य में अगर आप इसको दो बार इस्तमाल करते हैं तो 200 ml प्रती एकड़ के इसाब से करना है एक बार करते हैं तो 500 ml प्रती एकड़ के इसाब से करना है मुमफली में 100-120 ml प्रती एकड़ के इसाब से आपको इसका इस्तमाल करना है तो दोस् लिए हम आपसे दरख्वास करेंगे कि जो डोज हम बता रहे हैं आपको उससे आपको बिल्कुल भी changes उसमें नहीं करने हैं आए दोस्तों आगे बढ़ते हैं महत्वपून जानकारियां दे देते हैं आपको ये white grub hollow trichia conseguena ये एक technical नाम है दोस्तों आदी रोगों की रोगथाम के लिए प्रियोग होता है white grub जो होता है जो सफेज सफेद धब्बा हो जाता है पत्ती पे या तने पे उसके लिए विशेश कुप से प्रियोग होता है इसमें दो सक्रिय तत्वे जैसे कारवाई का दोहरा तरीका होना ये पुरानी समस्या के खिलाफ कम खुराक और अत्यदिक प्रभावी नियंतरन प्रदान करने के लिए सिद्ध हुआ है जिसका सामना किसान कहीं वर्षों से कर रहे हैं ये बहुत बड़ी प्रॉबलम है जिसका सॉलूशन इसमें दवाईने निकाला है ये सफेद ग्रभ नियंतरन के लिए सबसे उप्यूक्त है ये रसायन विज्ञान के दो तरीकों का संयोजन कीटों के खिलाफ दोहरी कारवाई देता है प्रणालिगत और अंतग्रहन समपर दोनों ही तरीकों के कीटों की दिशाओं में ये बहुत जवर्दस इसका परिणाम देता है ये उतकरश्ट नियंतरन के साथ लंबी द्रड़ता देता है इसने पौधों की व्रद्धी में उलेखनिये प्रभाव दिखाया है जिससे बहतर उपज प्राप्त होगी ये दोहर पीजी आई बहतर जड़ व्रद्धी की और ले जाती है हरे पौधे बहतर उपज देती है पौधे को हरा वरा भी बनाये रखती है कीटों पर भी इसका नियंतरन रता है ये केंद्रिये तंत्रिका तंत्र जो कीट की केंद्रिये तंत्रिका तंत्र होती है मतलब सोचने समझ ज़ने की जो शक्ती होती है उसको निकोटेनिक एसिटाइल कॉलिन रिसेप्टर के प्रतिपक्षी इमीडा क्लोरोपेट उचित सिगनल ट्रांस्मिशन सिस्टम को परेशान करता है जिससे तंत्रिका कोशिका में उतेजना होती है और परिणाम सरूप तंत्रिका तंत्र का एक विकार अंततर इलाज किये गए कीट की म्रत्यू के लिए अग्रणी होता है जिया दोस्तों इमीडा क्लोरोपेट ये काम करता है और इसी वज़े से कीट का तंत्रिका तंत्र बहुत ज़्यादा प्रभावित होता है कीट को लखवा मार जाता है कीट की सोचने समझने की शक इसी लिए इसका बहुत अच्छा प्रभाव हमें देखने को मिलता है दोस्तों आपको ये हम फोटोस के जरीए दिखाना चाह रहे हैं कि वाइट ग्रब किस सरे का होता है वैसे इस फोटो में वाइट ग्रब का फोटो नहीं है लेकिन हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वाइट ग्रब का फोटो जरूर दिखा देंगे और अब बात करते हैं दोस्तों सावधानियों की सावधानी रखना बहुत जरूरी है दोस्तों कोई भी दवाई आप करें सावधानी रखना बहुत जरूरी है बच्चों को दवाई की पहुंच से हमेशा दूर रखना है कोई liquid दवाई हो तो उसको अच्छे ढंग से हिला कर ही उसका गोल बनाना है हाथ के दस्ताने मूँ पे मास्क हमेशा लगाए रखना है जब भी आप दवाई का इस्प्रे कर रहे हो तब तब और दोस्तों भूके पेट तो हमें कभी भी खेत में स्प्रे करने जाना ही नहीं है जितना हो सके अच्छे ढंग से बहतर तरीके से इस्प्रे अगर आपको जब भी करना है तो नैपसेक स्प्रे पंप और फ्लैट फैन नोजल का ही उपयोग करना है उचित तापमान में ही दवाई करनी है जादा गर्मी में आपको कभी भी दवाई नहीं करनी है और डिबो, पैकेट, खाली बॉटल, प्लास्टिक की हो चाए टिन की इनको सबको नश्ट करके वहीं जमीन में गार देना है अन्य किसी भी उप्योग में इन दवाईयों को हमें नहीं लेना है और दोस्तों, हवा से विप्रीत दिशा में कभी भी आपको स्प्रे नहीं करना है जिस दिशा में हवा बह रही हो, उसी दिशा में आपको स्प्रे करना है ताकि दवाई की इस्प्रे आपके शरीर पर वापस करना लगे दवाई वेस्ट भी नहीं जाए और आसपास की जो दूसरी मेडे हैं दूसरे खेते उन पर भी इस्प्रे का कोई दुश्प्रभाव नहीं पड़े मधु मख्या पालन का अगर आप वेवसाय कर रहे हैं तो उसके आसपास भी आपको इस दवाई का इस्प्रे नहीं करना है मचली पालन के आसपास भी इस दवाई का इस्प्रे करने से आपको बचना है आशा करते हैं कि अक्षरश है आप इन सावधानियों का पालन करेंगे चाए आप लेसंटा दवाई कर रहे हो या अन्य कोई भी दवाई कर रहे हो कोई भी कीटना शक कर रहे हो सावधानी रखना बेहर जरूरी है जले लिए उत्पादों के साथ में तो आपको बिल्कुल भी नहीं करना है ये उत्पाद का सावधानी ये बनाय रखनी है ये थी तमाम जानकारिया लेसंटा दवाई के बारे में आने वाले वीडियो में हम आपको जानकारी देंगे बायर कमपनी का एक बहुत ही जबरदस और बहुत ही डिमांडिंग प्रड़क्ट जहां दोस्तों ग्लैमर दवाई के बारे में आने वाला वीडियो हम बराएंगे ग्लैमर दवाई जिसका की एक बहुत अच्छा नाम है और कोई भी इसान जो धान की खेती करता है, गरड़े की खेती करता है वो अगर ग्लैमर दवाई का इस्तवाल ना करें तो शायद उसके धान में कोई न कोई कमी तो रही जाएगी तो ऐसा कैसा है यह उतपाद और क्या है इसकी जानकारी बने रही हमारे साथ में ग्लैमर की जादा जानकारी के लिए आने वाले वीडियो में आपके सामने ग्लैमर की विस्तरित और विस्तार रूप से वीडियो लेकर आएंगे दोस्तों अगर ये जानकारी ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज हमारे वीडियो को लाइक करिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूलिए नोटिफिकेशन का बेल आइकन जरूर दबा लीजिए ताकि आने वाले वीडियो की जानकारी आपको नोटिफिकेशन के माध्यम से मिलती रहे और आपका और हमारा साथ ऐसे ही बना रहे दोस्तों नमश्कार